हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का ऑनलाइन स्टडी में। सबसे पहले तो फ्रेंड्स आप सभी से मैं माफ़ी चाहूँगा कि मेरी क्लास रेगुलर नहीं हो पा रही है, क्योंकि आपको पता है कि थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा है, ठीक है। और एक हफ्ता और आपको इस तरह से मैनेज करना पड़ेगा, क्योंकि एक हफ्ते के बाद मैं बिल्कुल फ्री और अच्छे तरीके से आपके साथ रेगुलर हो जाऊँगा, सारी क्लास हमारी रेगुलर हो जाएगी। चलिए जो भी है, एक सप्ताह और आपको इस तरह से मैनेज करना पड़ेगा। आज हम बात करने वाले हैं डेली मॉक टेस्ट का जो लूसेंट बुक चल रहा है, सेट नंबर 46, ठीक है। और इससे पहले अगर बाकी के सेट्स को नहीं देखा तो ज़रूर देखिए, 50 क्वेश्चंस के साथ हम लोग करते हैं। और होमवर्क मैं आपको देता हूं, जो कि आज हमारा होमवर्क सीरीज का सेट नंबर 30 है। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए कल का होमवर्क आपका क्या रहने वाला है। 17 मार्च को आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है। हिस्ट्री में ऐतिहासिक लड़ाई और प्रेस का विकास, पेज नंबर आपको देखने को मिलेगा 57 में, ठीक है। ज्योग्राफी में बात करें तो भारत के उद्योग, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो पेज नंबर 107 में देख लीजिएगा, यहाँ से आपको अच्छी चीज़ें जो है वो आपको पढ़ लेना है। पॉलिटी हमारा खत्म हो चुका है, रिवीजन के तौर पे चल रहा है सिर्फ और सिर्फ, तो मौलिक अधिकार को अच्छे तरीके से डिटेल में पढ़ेंगे, क्लियर। बायोलॉजी में मनुष्य में होने वाले अनुवांशिक रोगों को पढ़ेंगे, जो कि पेज नंबर आपको 262 में देखने को मिलेगा। लूसेंट सब्जेक्टिव की बात की जा रही है, ठीक है। इकोनॉमिक्स में क्या है, इकोनॉमिक्स में आपको सेबी को पढ़ना है, सेबी को अच्छे तरीके से पढ़िएगा, और प्रमुख जो शेयर बाजार हैं उनको आप पढ़ेंगे, ठीक है। पेज नंबर 137 में देखने को मिलेगा। तो यही रहने वाला आपका होमवर्क कल का, तो अच्छे से इसको डीपली पढ़ लीजिएगा। तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने 23 फरवरी 1946 को रॉयल इंडियन नेवी के विद्रोहियों को आत्मसमर्पण करने के लिए राजी किया। जो भी क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप अच्छे से वीडियो को एंड तक वॉच कीजिए और बताइए कि कितना आप स्कोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा कि वल्लभ भाई पटेल और मोहम्मद अली जिन्ना, ठीक है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। 20 सितंबर 1932 को यरवदा जेल में महात्मा गांधी ने आमरण अनशन किसके विरोध में किया? 20 सितंबर 1932 को यरवदा जेल में जो आमरण अनशन किया गया था रैमसे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचाट के लिए, ठीक है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। निम्नलिखित आंदोलन में से किसमें महात्मा गांधी ने भूख हड़ताल को एक हथियार के रूप में पहली बार प्रयोग किया? भूख हड़ताल को पहली बार हथियार के रूप में प्रयोग किया गया था 1918 का अहमदाबाद मिल हड़ताल, ठीक है, option C will be correct answer. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन रहे हैं? बताइए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन रहे हैं? अबुल कलाम आज़ाद, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट है कि 1942 के आंदोलन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को किस जेल में कैदी बना करके रखा गया था?
आपको पता है कि 1932 में जो भारत छोड़ो आंदोलन के स्टार्ट किया गया था तो उसके सुबह ही ऑपरेशन ज़ीरो के तहत काफ़ी जो प्रमुख नेताओं थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया था और अलग-अलग नेताओं को अलग-अलग जेलों में रखा गया था। तो उसके उसी के रिगार्डिंग हम बात करें तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को किस जेल में रखा गया था, तो सही आंसर होगा बांकीपुर जेल में रखा गया था। ठीक है, ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न कि यहाँ पे सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित करना है, एक तरफ स्थल है और दूसरी तरफ प्रांत से सुमेलित, यहाँ पे बताइए कौन किसके साथ सही तरीके से मैच होगा। देखिए बारडोली सत्याग्रह की अगर हम बात करें तो ये बारडोली जो है वो गुजरात से संबंध होगा। यहाँ पे कह सकते हैं कि ए का दो के साथ मिलना चाहिए, ए का दो के साथ सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन से मिल रहा है तो राइट आंसर भी ऑप्शन बी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। चौरी चौरा कांड हम कह सकते हैं कि ये उत्तर प्रदेश के साथ संबंधित है, यहाँ पे देख सकते हैं बी का फोर के साथ। तो इसी तरह से आप याद रखिएगा, यरवदा की बात करें तो ये महाराष्ट्र में और नाव नोआखली की बात करें तो ये पश्चिम बंगाल से संबंध रखता है। ठीक है, अगला प्रश्न ये कि भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था। ध्यान दीजिएगा, भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था। कांग्रेस कार्यकारिणी सभा के समक्ष जो ये प्रस्ताव रखा गया था 8 अगस्त 1942 को रखा गया था, लेकिन प्रारंभ जो हुआ था 9 अगस्त 1942 को हुआ, इसलिए ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न, एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात कह सकते हैं हुंड्रू किस जगह के पास में स्थित है? हुंड्रू जो जलप्रपात है वो किस जगह के पास में स्थित है? तो ये पड़ता है रांची। ठीक है, रांची ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट पॉइंट है कि महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादन प्लांट कहाँ स्थित है? महात्मा गांधी जल विद्युत परियोजना कह सकते हैं कहाँ स्थित है? तो महात्मा गांधी जल विद्युत परियोजना को ही हम लोग जोग जलप्रपात के नाम से जानते हैं। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की काकोलत जलप्रपात बिहार के किस जिले में स्थित है? काकोलत जलप्रपात बिहार के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, नवादा जिले में। ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट वन की निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? अच्छे से पढ़िए और बताइए कि कौन सुमेलित नहीं है, क्या होगा सही आंसर? तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हुसैन सागर जो झील है वो हैदराबाद और सिकंदराबाद के मध्य स्थित है, तो यहाँ पे कर्नाटक तो होना नहीं चाहिए। यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन डी, सही तरीके से मैच नहीं किया गया। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है झील और उनकी अवस्थिति के संबंध में? कौन सही तरीके से सुमेलित किया गया? देखिए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे। कोलेरू आंध्र प्रदेश के साथ बिल्कुल सही तरीके से मैच करता है। लोनार महाराष्ट्र में, नक्की झील कह सकते हैं राजस्थान के माउंट आबू में, और पुलिकट की बात करें तो ये तमिलनाडु के साथ संबंध होना चाहिए था। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट वन की भारत के किस प्रदेश की सीमाएं तीन देशों से क्रमशः नेपाल, भूटान और चीन से लगती है?
किस देश की सीमा तीन देशों से लगती है? तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? सिक्किम, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की कौन सा महत्वपूर्ण अक्षांश भारत को दो लगभग बराबर भागों में विभाजित करता है? लगभग दो बराबर भागों में विभाजित करता है कौन? तो आपको पता है कि कर्क रेखा, और कर्क रेखा हम किसको कहते हैं? साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश जो होती है उसको कहा जाता है कर्क रेखा है, और यही भारत को लगभग दो बराबर भागों में विभाजित करती है और भारत से आठ राज्यों से होकर के कर्क रेखा गुजरती है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि गंगा के मैदानों की पुरानी कच्छारी मिट्टी क्या कहलाती है? पुरानी कच्छारी मिट्टी को हम लोग किस नाम से जानते हैं? तो पुरानी कछारी मिट्टी को हम लोग बांगर के नाम से जानते हैं, जबकि नई जो कछारी मिट्टी होती है उसको खादर कहा जाता है। निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है? न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है। Right answer will be option C, जलोढ़ मिट्टी। निम्न कथनों पर विचार करें। फर्स्ट और सेकंड पॉइंट्स को पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन सही है। पहला पॉइंट कह रहा है कि कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम जो मिट्टी होती है काली मिट्टी होती है, बिल्कुल सही है। और काली मिट्टी को ही हम लोग रेगुर मिट्टी के नाम से भी जानते हैं, रेगुर के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे दोनों के दोनों कथन सही है, option C will be correct answer. Next one की विटामिन ए की कमी के कारण होता है। बताइए कि विटामिन ए की कमी के कारण कौन सा रोग होता है या फिर यहाँ पे क्या होता है, करेक्ट आंसर क्या होगा? तो विटामिन ए की कमी के कारण हम कह सकते हैं कि नाइट ब्लाइंडनेस, ठीक है, नाइट ब्लाइंडनेस ऑप्शन सी को टिक करेंगे। चलिए अगला प्रश्न, बीएमडी परीक्षण किया जाता है पहचान करने के लिए। बीएमडी परीक्षण किसके पहचान करने के लिए किया जाता है? तो बीएमडी परीक्षण का प्रयोग हम लोग ऑस्टियोपोरोसिस के लिए करते हैं, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। एड्स होता है, बताइए एड्स जो होता है किसके कारण से होता है? एड्स जो होता है वो विषाणु के कारण होता है, ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की मानव गुर्दे में पथरी निम्नलिखित में से किसकी वजह से बनती है? मानव गुर्दे में पथरी निम्नलिखित में से किसकी वजह से बनती है? तो सही आंसर क्या होगा? कैल्शियम ऑक्सलेट, ठीक है, कैल्शियम ऑक्सलेट यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की काली मौत किसे कहते हैं? काली मौत के नाम से किसे जाना जाता है? काली मौत के नाम से हम लोग फ्लेक को जानते हैं, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अब आपके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करके बताइए कि फ्लेक जो होता है वो किसके कारण होता है, जैसे विषाणु, जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ किसके कारण होता है, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। मानव शरीर में रक्त का थक्का किस विटामिन से बनता है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। रक्त का थक्का किसके कारण बनता है, किस विटामिन की कमी के कारण, सॉरी किस कमी के कारण नहीं, किस विटामिन की वजह से बनता है? तो विटामिन के होता है, विटामिन के जो है रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट वन, निम्नलिखित में से किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है? दांतों का जो क्षरण होता है तो कह सकते हैं कि किस तत्व का संबंध होता है? तो सही आंसर यहाँ पे होगा फ्लोरीन, ठीक है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे।
नेक्स्ट वन है कि हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक है? हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? और इस खनिज में अगर हम बात करें तो पोटेशियम बिल्कुल सही आंसर होगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट वन की सागरीय खरपतवार किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? सागरीय खरपतवार किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? तो ये महत्वपूर्ण स्रोत होते हैं आयोडीन के, ठीक है, आयोडीन ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट वन की ईईजी, ठीक है, ईईजी से जिस अंग का कार्यप्रणाली प्रकट होती है वह है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ईईजी का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। देखिए ईईजी का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोइंसीफेलोग्राम, ठीक है, इलेक्ट्रोइंसीफेलोग्राम, और इसका संबंध होता है मस्तिष्क से, ऑप्शन बी राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर अच्छी लग रही होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण दूध में मिठास आ जाती है? किसकी उपस्थिति के कारण दूध में मिठास आ जाती है? और यहाँ पे सही आंसर होगा क्या? ऑप्शन बी, यानी कि लैक्टोज, ठीक है। लैक्टोज को प्राकृतिक शर्करा माना जाता है जो कि दूध में मौजूद होता है, इसी के कारण ये दूध में मिठास आती है। नेक्स्ट वन है कि कुनैन के अतिरिक्त निम्नलिखित में से कौन सा एक शाकीय औषधि मलेरिया में उपचार के लिए प्रयोग की जाती है? कुनैन के अतिरिक्त कह सकते हैं ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर होगा, आर आर्टीथर, ठीक है, artemether option A right answer है। भारत में निम्नलिखित मृदाओं में से कौन सी बेसाल्ट लावा के अपक्षय के कारण निर्मित हुई है? बताइए, बेसाल्ट लावा के अपक्षय के कारण निर्मित हुई है, तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, यानी कि रेगुन मिट्टी, ठीक है, रेगुन मिट्टी ऑप्शन बी, जैसे कह सकते हैं काली मिट्टी। नेक्स्ट वन है 1922 में निम्नलिखित में से किसके द्वारा उदार व्यक्त किया गया कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा? बताइए, भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा, यह बात किसने कही थी? तो ये कही गई थी महात्मा गांधी जी के द्वारा, ऑप्शन ए सही है। भारतीय संविधान, ठीक है, संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? और ये प्रतिपादन किया गया था M N Roy, option C correct है। भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? तो इसका आधार था कैबिनेट मिशन प्लान 1946, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान सभा के सदस्यों को निम्न में से किसके प्रत्यक्ष, किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया? तो प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया प्रांतों की विधानसभा, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय संविधान सभा की प्रारूप यानी कि मसौदा, मसविदा कह सकते हैं, समिति के अध्यक्ष कौन थे? प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को जाना जाता है, सी करेक्ट होगा। बटरफ्लाई स्ट्रोक शब्द किस से संबंधित है, यानी किस खेल से संबंधित है बटरफ्लाई स्ट्रोक?
ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम्स में पूछा गया। बटरफ्लाई स्ट्रोक का संबंध तैराकी से है, ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट प्रश्न है कि फुटबॉल में ब्लैक पर्ल के नाम से किसे जाना जाता है? फुटबॉल में ब्लैक पर्ल के नाम से किसे जाना जाता है बताइए। तो ध्यान रखिएगा फुटबॉल में ब्लैक पर्ल के नाम से हम लोग पेले को जानते हैं, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट वन, निम्नलिखित में से किस खेल को प्रत्यक्ष पक्ष की टीम में ग्यारह खिलाड़ी नहीं होते हैं? ध्यान दीजिएगा, नहीं होते हैं। किसमें ग्यारह खिलाड़ी नहीं होते? तो क्रिकेट में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, हॉकी, फुटबॉल में, जबकि मैंने आपको बताया था कि खो खो में खिलाड़ियों की संख्या नौ होती है, ठीक है, नौ। नेक्स्ट पॉइंट है कि इनमें से कौन इनपुट डिवाइस नहीं है? इनमें से कौन इनपुट डिवाइस नहीं है? तो ध्यान दीजिएगा, अगर हम इनपुट डिवाइस की बात करें तो माउस, कीबोर्ड, लाइट पेन, ये सभी के सभी इनपुट डिवाइस है, जबकि वीडियो, वीडियो का मतलब क्या हुआ? वीडियो को देखिए हम सिंपल सी भाषा में समझे तो वीडियो का मतलब कह सकते हैं, वीडियो को ही हम लोग मॉनिटर कहते हैं और मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है। और वीडियो का फुल फॉर्म अगर पूछ ले तो क्या कहेंगे? वीडियो, वीडियो का फुल फॉर्म होता है वीडियो डिस्प्ले यूनिट, ठीक है, वीडियो डिस्प्ले यूनिट, ये चीज़ आपको याद रखना। आगे बढ़ते हैं, पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना किसने की थी? बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। पुष्टि मार्ग के दर्शन की स्थापना किसने की थी? तो सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा वल्लभाचार्य, ठीक है, ऑप्शन डी को टिक करेंगे, वल्लभाचार्य। नेक्स्ट प्रश्न है कि सेना दिवस 2020 के अवसर पर पुरुष दस्ते का नेतृत्व करने वाली पहली महिला अधिकारी का नाम क्या है? पहली महिला अधिकारी का नाम क्या है? तो इनका नाम कह सकते हैं captain Tanya Shergill, option D will be correct answer. जनवरी 2020 में किस क्रिकेटर को बीसीसीआई के पॉली उमरीगर अवार्ड से सम्मानित किया गया? 2020 के पॉली उमरीगर अवार्ड से सम्मानित किसे किया गया था? Jasprit Bumrah, option C right होगा। किस राज्य ने अपनी विधानसभा के लिए एक नया लोगो अपनाया है जिसमें राज्य पुष्प कह सकते हैं फॉक्सटेल आर्किड चिन्हित है? फॉक्सटेल आर्किड चिन्हित है और नया लोगो बनाया गया अरुणाचल प्रदेश के द्वारा। हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने किस राज्य में लुहरी हाइड्रो पावर परियोजना को मंजूरी दी है? ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो सकता है। लुहरी हाइड्रो पावर परियोजना को मंजूरी दे दी गई है हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट वन, किस राज्य में देश के सबसे लंबे single lane motorway suspension bridge Dobra Chanti पुल का उद्घाटन किया गया? डोबरा चांटी पुल का उद्घाटन किया गया कहाँ पे? उत्तराखंड में, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट वन के हाल ही में तेजपुर लीची को जीआई टैग मिला, यह किस राज्य में स्थित है? यानी तेजपुर जो वो किस राज्य में स्थित है जिसको तेजपुर लीची को हाल ही में जीआई टैग दिया गया? तो तेजपुर हम कह सकते हैं ये पड़ता है असम में, ऑप्शन सी करेक्ट होगा, असम। एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली के लिए भारत ने किस देश के साथ सौदा किया? एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली के लिए भारत ने किस देश के साथ सौदा किया है? तो ये किया गया है रूस, यानी ऑप्शन बी करेक्ट होगा, रूस।
हाल ही में चर्चा में रहा जेड मोड सुरंग किस राज्य में बनाए जाने की घोषणा की गई है? जेड मोड सुरंग, तो जेड मोड सुरंग हाल ही में बनाए जाने की घोषणा की गई है Jammu Kashmir, option B correct होगा। नेक्स्ट वन, किस राज्य के लोअर सुबनसिरी जिले में मेढकों की तीन नई प्रजातियों की खोज की गई है? लोअर सुबनसिरी जिले में मेढकों की तीन नई प्रजातियों की खोज की गई है और यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट वन, कि रेलवे ने किस शहर में कचरे से ऊर्जा उत्पादन करने वाले देश के पहले सरकारी संयंत्र की स्थापना की है? किस शहर में कचरे से ऊर्जा उत्पादन करने वाले देश के पहले सरकारी संयंत्र की स्थापना की है? तो सही आंसर होगा भुवनेश्वर, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पर हम लोगों ने 50 क्वेश्चंस को कवर किया। आई होप कि वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर सेट रखिए ताकि आपको रोजाना नोटिफिकेशन इस तरह से मिलती रहे। क्विज का क्वेश्चन क्या है कि प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर होता है? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो हम मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.